नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका हमारे चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप न्यूज में रोजाना बिहार की 10 प्रमुख खबरों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को फॉलो करना ना भूले नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है तो खबरों की और आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार में ड्रग इंस्पेक्टर के घर निगरानी की चैपे मारी मिला 3 करोर से अधिक नगत और कई बिनामी फ्लैग पटना में 10 से 12 दिन और बढ़ेगी कोरोना संक्रमितों की संख्या, चौथी लहर की असंका नहीं पटना में अलर्ट मोड पर नगर निगम, 19 जोन में घुमेगे क्वीक रिस्पॉंस टीम की गाडिया उत्तर बिहार की औरोगिक नगरी, मुजफरपुर में होंगे 5 अनुमंडल, रस्ताव ग्रिह विभाग को भेजा जाएगा खुले में 100 से मुक्ती के लिए दूसरा चरण शुरू, 28,000 परिवारों को मिलेगा योजना का लाब उत्तर बिहार के इन 4 जिलों में है भारी बारिस का अलर्ट, पटना को लेकर है ये अपडेट IDBI बैंक में 226 बदों पर पंफर बहाली, जानिये कैसे होगा आवेदन डीजल ओटो चलाते पकड़े गए तो होगी बड़ी कारवाई, परमिट होगा रद पटना में निगरानी अनवेशन ब्यूरो ने सनिवार को ड्रग इंस्पेक्टर जितेंद्र कुमार की चार ठिकानों पर एक साथ छापे मारी की यह चापे मारी पटना सिटी के सुल्तान गंज इस्थित, उनके कारियाले और आवास, दानापूर के गोला रूट इस्थित, फारमेसी कॉलेज और गया सहर इस्थित फ्लेट में हुई है सूत्रों के मुताबिक धितेंद्र कुमार के आवास से चार करोड रुपईये से अधिक नगद रासी बरामद हुई है, नगद रासी का दायरा और अधिक हो सकता है, इसके अलवा टीम की जाँच में सोने चानली के आभुसन, जमीन वा मकान और इंसुरेंस पॉलिसिज का देर साम तक चली जाँच में उनके वा परीजनों के नाम पर पटना और राची के पॉस इलाकों में जमीन वा फ्लैट का भी पता चला है, अगले सुबह से लगी निगरानी के टीम सनिवार की देर साम तक अथा चल अचल संपत्ती के आकलन वा मुल्लांकन में जुटी रही इससे पहले ड्रग इंस्पेक्टर के खिलाप निगरानी थाने में दो करोड रुपई आई से अधिक संपत्ती का मामला दर्ज कराते हुए छापिमारी सुरू की गई पटना जीले में बीते 15 दिनों से करोणा की रफ्तार तेज है बीते 3 दिनों में संक्रमितों की संख्या प्रती दिन 75 के आउसाथ से बढ़ रही है सहर के एमस, आईजी आएमस, सहित बड़े अस्पतालों के विसेसग वा कोविट नोडल पदादिकारियों के अनुसार जुलाई के पहले सब्ता तक केस में और इजाफा देखा जा सकता है जीले में प्रती दिन कुरोना संक्रमितों की संख्या 150-200 के पार भी जा सकती है मगर अगले 10-12 दिनों के बाद संक्रमितों की संख्या में कमी आएगी फिलाल कुरोना की चौथी लहर की कोई असंका नहीं दिख रही है सिर्फ कोविड नियमों का पालन कर दे हुए विशेश सतर्गता बरतने की ज़रुवत है PMCH के कोविड वॉर्ड के नोडल पताधिकारी डॉक्टर अजय तरून के अनुसार वरतमान में कुरोना के मामले थेजी से बढ़ रहा हैं लेकिन दूसरी वत तीसरी लहर के मुकाबले वायरस कमजोर दिख रहा है क्योंकि तीन से चार दिन में ही लोग स्वास्त हो जा रहा है सहर के किसी भी छेत्र में जल जमाव की सिकायत मिलने के 15 मिनट के अंदर फीक रेस्पॉंस टीम मौके पर पहुँचेगी और समझसा का समाधान करेगी इसके लिए निगम द्वारा हेल्प लाइन नंबर भी जारी किया गया है सहर में कहीं पर भी जल जमाव की इस्तिती में पटना वासी निगम से सिकायत कर सकते हैं पटना नगर निगम ने सिकायत दर्ज कराने के लिए टोल फ्री हेल्प लाइन नंबर 15-13-04 जारी किया है पटना के सभी 75 वाडू के लिए सितंबर तक 19 जोर्नल फीक रेस्पॉंस ट लिए आधारवुत संग्रक्षना और उसकी सही निगरानी करने के लिए यहां पांच अनुमंडल बनाने की कवायत थेज हो गई है नए स्वरूप में इसमें एक सदर अनुमंडल वा चार दूसरे अनुमंडल बनाये जाएंगी प्रमंडलिया आयुक मनीश कुमार के आदे नजर अलग-अलग प्रकंडों से अनुमंडल गठन की मांग दसकों से उठती रही है यही सब कुछ ठीक रहा तो जल्दी ही इसका प्रस्ताव सामान प्रसासन वा ग्रिहा विभाग को भेजा जाएगा इसके पुरू मोतीपूर में अनुमंडलिया विवहार नियालय की सुरू होने वाली है राजनितिक कारणों से विरोध वसमर्थन के बीच सुरू यह प्रक्रिया जल्दी ही धरातल पर उतारने की तैयारी है ताकि चीजों को विवस्तित किया जा सके वर्तमान में जीले के सभी 16 प्रकंड के लिए दो अनुमंडल पुर्वी वपस्चिमी ही अनुमंडल की संख्या बढ़ाने की ताकिकता इसलिए भी बढ़ाई गई है कि जीले में अब नगर निकायों की संख्या बढ़ाकर दस हो गई है बिहार के हाजीपुर जिले में लोहिया स्वच विहार अभ्यान के दूसरा चरन में सरवे का काम सुरू कर दिया गया है इस अभ्यान के तहट नए परिवार जिनके घरों में पुरू में सोचालाई का निर्मान नहीं हुआ था उन्हें व्यक्तिगत सोचालाई की निर्मान के लिए 12,000 रुपये की पुरुटसाहन रासी दी जाएगा वित्य वर्च 2021-22 से 2024-25 तक खुले में सोच से मुक्ति के लिए घर-घर सोचालाई का निर्मान कराया जाएगा जीले में 28,000 नए सोचालाई का निर्मान कराने का लक्ष निर्धारित किया गया है योजना अंतरगर्थ पंचायतों में 30 जून तक सर्वेकर रिपूर्ट जीला में उपलब्द कराना है सोचालाई निर्मान नहीं हो सका वैसे परिवारों को चिन्हित किया जाएगा सोच भारत मिसन और लोहिया सोच बिहार अभियान का मुख उद्देश जीले को खुले में सोच मुप बनाना है साथ ही ठोस और तरल कच्रा प्रबंधन के माईदम से ग्रामिन छेत्रों में सफाय विवस्ता में सुधार लाकर ODF प्लस महत्पुन योजना चलाए जाएगी बिहार में मौनसूर ने दस्तक दे दी है राजदानी पटना समेत उत्तर और दक्चिन बिहार के सभी जीलों में लगातार बारिस हो रही है मौसम केंडर पटना के दतकालिन पुरवानुमान के अनुसार आज मधुबनी सुपॉल किसंगंच और अरेरिया में भारी बारिस का येलो अलर्ट जारी किया गया है पुरे प्रदेश में पुरवी और दक्चिनी पुरवी हवा का प्रभाव बना हुआ है बारिस की वज़ा से राजवर के जीलो में तापमान में गिरावट आई है पटना में भी बारिस के बाद मौसम सुहाना हो गया है लेकिन आदरता पढ़ने से उमस बढ़ी है मौसम बिग्यान केंडर पटनाने मुजफरपूर और वैसाली जिले के कुछ भागों में अगले तीन घंटों में हलके दर्जे के मेग गर्जन के साथ मध्धम बारिस होने का पुरवानुमान जारी किया है कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अर्वल, गया, जहानाबाद, नालंदा, सेखपूर और वस्चिमी चंपारन जिले में भी आगामी दो से तीन घंटों में हलकी से मध्धम बारिस के साथ वजरपात होने का पुरवानुमान जारी किया गया है मौसम को देखते हुए लोगों से आगरह किया गया है कि सतर्क और सावधान रहें अगर आप किसी भी खुली जगह पर हैं तो सीग रही किसी पक्के मकान के सरन ने उच्छे पेड अत्वा बिजली के खंबे से दूर रहें सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वालों के लिए एक अच्छी खबर है IDBI बैंक में इस बेसलिष्ट कैडर ओफिसर के पदों पर भरती निकली है जिसके तर्द कुल 226 पदों पर भरतियां की जाएंगी आपको बता दे कि वेकैंसी के लिए आवेदन परक्रिया 25 जून यानि की बीते सनिवार से सुरू हो गई है नौकरी के लिए इच्छुक उमिद्वार कासित नोटिफिकेशन को अच्छे से समझे और IDBI Bank के official website idbibank.bank.in पर जाकर आवेदन के परक्रिया को पूरा करे आवेदन करने की अंतिम्तिती 10 जुलाई 2022 को निर्धारित की गई है पटना में डीजल वाले आटो के परिचालन पर रोक लगा हुआ है इसके बावजूद लोग बाज नहीं आ रहे हैं और डीजल आटो चला रहे हैं लेकिन अब ऐसा करने वालों की खैर नहीं होगी रोक के बावजूद डीजल आटो चलाने वालों पर परिवहन विभाग ने बड़ी कारवाई करने का फैसला किया है आटिये में उन्हें नोटिस भेज कर कहा है कि एक हफते के भीतर आटो को CNG में कनवर्ट करा लें अगर ऐसा नहीं करते हैं तो परमिट रद कर दिया जाएगा वहीं CNG में कनवर्ट कराने पर सरकार की और से मिलने वाली सबसिडी भी अब नहीं मिलेगी आपको बता दे कि जिन लोगों ने 31 मार्च 2022 तक डीजल आटो को CNG में कनवर्ट कराया है किवल उन्हीं को सबसिडी मिल पाएगी बिहार और जारकंड के निलिमा विराट इंडस्ट्रीज के एमडी विराट कौरव की माने तो डीजल आटो को CNG में कनवर्ट कराने से आटो मालिक सीधे 2 लाख रुपईए बचा पाएंगे अगर वे नया CNG आटो लेंगे तो उन्हें 2-3,5 लाख रुपईए का खर्च आना तय है अगर EMI पर लेते हैं तो 5 साल व्याज दिना पड़ेगा ऐसे में एक लाख से कम में CNG किट लगवा कर फिर आटो को नया कर सकते हैं दो वर्षिया 28 एवं सिक्चा सास्त्री में नमांकन के लिए राज जस्तरिय संयुक्त परवेश परिक्चा का आयोजन 6 जुलाई को होगा परिक्चा सुभा 11 बजे से 2 पहर 1 बजे तक पूरु निर्धारिक केंद्रों पर ली जाए पूरु में निर्गत, प्रवेश पर्त्र, समय एवं अन सभी दिशा निर्धेश यथावत रहेंगे बतादे की पहले यह परिक्चा 23 जुन को होनी थी जिसे कुलाधिपती के आदेश पर स्थगित कर दिया गया था राज के 11 सहरों में आयुजित होने वाली संयोक प्रवेश परिक्चा सांतिपुर्ण एवं कदाचार मुक्त हो इसे लेकर सुक्रुवार को कुलपती प्रोफेसर सुरेंद्र प्रताप सिंग ने समन्दिच जिला के डियम अधिकरित अधिकारियों के साथ ओनलाइन बैठग की कुलपती ने कहा कि लनामिवी यह परिक्चा लगाता तीसरी बाग आयुजित करने जा रहा है उन्होंने सभी अधिकारी से कहा है कि आप लोगोंने पूरु में भी परिक्षा को कदाचार मुक्त एवंग सांती पुर्ण आयोजित करने में मदद की है उन्होंने अपिक्षा जताए कि इस पर्स सहयोग मिलेगा खुल्पती के साथ ऑनलाइन बैठक में नौजिला के डिएम अधिक्रित पदाधिकारी उपस्तित थे बैठक में अनुपस्तित रहे जीले मदेपूरा एवंग मुँगेर के डिएम अधिक्रित पदाधिकारी acquire यों से राज सरकार ने आयोग को चुनाव की तैयारी करने को हरी जंडी दे दी है। पिलाल चुनाव पूर की तैयारी के करम में नगर निकायों के वाडों के गठन का काम पूरा किया जा रहा है। समिती गठित करने पर फैसला नहीं हुआ है। समिती जाओ चुनाव का युआ है। समिती जाओ आव रहा है।